Hello friend, welcome to my another video. तो आज का जो वीडियो है ये मेरा सब्सक्राइबर का डिमांड के ऊपर है। तो काफ़ी सारे फ्रेंड ने deutz fahr का जो मैं tractor अभी यूज़ कर रहा हूँ एग्रोलक्स 50, उसके बारे में क्वेश्चन पूछ रहा था। तो ज़्यादातर लोग ने पूछा इसका प्राइस क्या है, माइलेज कितना देता है, आप लोन पे लिया या कैश पे, लोन पे लिया तो कितना लिया, ये काम कैसे करता है, बहुत सारा क्वेश्चन है। रोटर वेटर कौन सा यूज़ करते हो, रोटर वेटर में कितना माइलेज देती है, ट्रॉली पे कितना माइलेज देती है, कल्टीवेटर पे कितना माइलेज आता है, सर्विस चार्ज कितना है, तो इसके सारी जानकारी आज मैं आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं इसका प्राइस के बारे में। तो इसका जो प्राइस है नाइन, इसका जो प्राइस मेरे को देना पड़ा nine point nine lakh on road, only engine का, इसके साथ कुछ भी नहीं मेरे को मिला था। और इसका जो लोन के बारे में हम डिस्कस करने बोला था, तो लोन के बारे में आपको क्या बोलूँ, आप बैंक में भी कर सकते हो और बाहर में फाइनेंस भी रहता है वहाँ पे भी कर सकते हो। तो इसमें मिनिमम डाउन पेमेंट आपको जिसका सिबिल अच्छा है शायद तीन से साढ़े तीन से साढ़े तीन के अंदर हो जाएगा, नहीं तो चार लाख कर देना आपको मिल जाएगा। और बहुत सारे फ्रेंड ने पूछा था इसका रोटावेटर कौन सा यूज़ करते हो, तो आप लोग मेरा जो Kubota tractor है उसको जानते हो, उसका पीछे जो रोटावेटर मैं यूज़ करता हूँ बंगाल का 72 ब्लेड 6.5 फीट, जो इसमें भी मैं यूज़ कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। मैं उसी को इसको यूज़ करने वाला हूँ इसी सीज़न पे भी। मैं नया रोटावेटर लेने के लिए भी सोचा भी नहीं हूँ, वही इसको यूज़ करूँगा इसके साथ। और रोटावेटर पे माइलेज साढ़े छः से सात के अंदर ही अंदर हो जाएगा। और जो माइलेज है ये डिपेंड करता है ड्राइवर के ऊपर, और मिट्टी कैसा है, मिट्टी ढीला हुआ तो उतना ज़्यादा डीजल नहीं पिएगा, और ज़्यादा आपको कीचड़ वाला जो मिट्टी होता है उसमें ज़्यादा पीता है, वो तो कुछ अलग बात है, सभी जगह पे तो ऐसा माटी नहीं है ना। और बट सात लीटर के अंदर ही अंदर आपको हो जाएगा फोर व्हील ड्राइव ऑन करने के बाद भी। और जो कल्टीवेटर है उसमें शायद तीन मैंने रोटावेटर पे देखा हूँ, बट कल्टीवेटर पे अभी तक मैंने खुद देखा नहीं हूँ। बट मेरा जो कॉन्फ़िगर आ रहा है जब मैं यूज़ कर रहा था तब शायद ढाई से तीन लीटर के अंदर ही अंदर हो जाएगा। टेलर पे भी मैंने यूज़ किया, करीबन ये ढाई सौ से तीन सौ आवर बस टेलर पे यूज़ किया मैंने इसी सीज़न पे, बट माइलेज अभी तक मैंने देखा नहीं हूँ।
उसका कितना माइलेज आ रहा है मैं देख के आपको बता दूंगा। और मैं एक बात बताती हूँ आपको, जब इसको मैंने बीरभूम का जो सिउड़ी है वहाँ से मेरे घर तक लेकर आया, करीबन क्या बोलूँ 180 किलोमीटर से 200 किलोमीटर आप समझ लो। तो मैंने इसमें तीन हज़ार का डीजल दिया था, पूरा के पूरा पी गया। लोड था इसके ऊपर, इसके पीछे Harvester का टेलर था, उसके ऊपर Harvester था, पीछे ये वाला टेलर भी था। और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे इसका बीट आप देख सकते हो थोड़ा सा ढालू हो चुका है रोड पे यूज़ करने के लिए। ये टायर पे आप ज़्यादा समझ सकते हो, ये आपको रोड पे यूज़ करने में दिक्कत आ सकती है इस टायर को। मैंने बहुत रास्ता इसको ड्राइव किया था इसलिए हुआ शायद, क्योंकि जब आप जो हमारा पक्का सड़क होता है उसमें बहुत देर तक चलोगे तो टायर हीट होता है और उसी वक्त जो हमारा टायर है उस वो ज़्यादा डैमेज भी होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो। और काफ़ी फ्रेंड ने पूछा था कि इसका जो पावर है वो आप कितना है, जो हम 585 महिंद्रा का यूज़ कर रहा हूँ उससे ज़्यादा है कि नहीं। हाँ, बहुत ज़्यादा है, मैंने खुद एक्सपीरियंस किया हूँ। हाँ, जहाँ एक जगह पे जहाँ पे बहुत कीचड़ था वहाँ पे हमारा मशीन चल रहा था, तो ये जो deutz fahr है पूरा के पूरा मशीन के पास जाके दो टैंकी पेडी लेके वहाँ से बाहर निकला, बट महिंद्रा जो खाली ट्रॉली को लेके भी वहाँ पे जा नहीं सका। और इसके बारे में थोड़ा बहुत मैं जानकारी दे देता हूँ। इसमें आपको तीन सिलेंडर फोर स्ट्रोक इंजन मिल जाता है तीन हज़ार सीसी का, जो बाईस सौ रेटेड आरपीएम पे चलता है। और इसमें आपको फ्रंट में हैवी ड्यूटी एक्सल मिलता है, उसके साथ साथ ग्यारह दो बीस का टायर मिल जाता है। आप इसका टायर का कॉम्बिनेशन देखो, मुझे बहुत अच्छा लगता है। यहाँ से आप देखोगे तो पीछे का टायर और सामने का टायर का जो चौड़ाई है सेम लगेगा। ये इसका प्लस पॉइंट है, इसलिए बहुत सारे कीचड़ में ये जा सकता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है इसमें। और ज़्यादातर tractor में टायर कॉम्बिनेशन मुझे अच्छा नहीं लगता, पीछे सोलह नौ अट्ठाईस, सामने नौ पाँच चौबीस, क्या मुझे तो कैसे ऑड सा लगता है। इसका टायर कॉम्बिनेशन मुझे बहुत अच्छा लगा। और किसी को और कुछ जानना है तो आप कमेंट करके बताओ, कमेंट के नीचे मैं दे दूँगा। और और यहाँ पे जो सर्विस कॉस्ट के बारे में बहुत सारे फ्रेंड ने पूछा था, तो मैंने इसको पचास घंटा पे सर्विस किया था। उसमें बस जो इंजन ऑयल होता है वो चेंज हुआ था सेवन पॉइंट फाइव लीटर, और उसके साथ साथ इंजन ऑयल फ़िल्टर। और जब उसके बाद ये सर्विस होता है करीबन 300 आवर चलने के बाद, तो 300 आवर चलने के बाद आपको जो सर्विस कॉस्ट आएगा थोड़ा ज़्यादा आएगा, क्योंकि दोनों डीजल फिल्टर भी चेंज होगा इस बार। इस इस बार चेंज होगा seven point five litre engine oil, उसके साथ साथ इंजन ऑयल फ़िल्टर और दो डीजल फ़िल्टर, और कुछ नहीं है। तो ये कैसे काम कर रहा था आप देख सकते हो। इसके साथ मैं एक आपको एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। इसमें इसका जो ट्रॉली है ये वाला था, जब मैं यूज़ कर रहा था इस बार फुल ट्रॉली लोड हुआ पेडी था, उसका वीडियो भी आप देख सकते हो। ये कीचड़ पे शायद वो वाला टायर फंस गया था ट्रेलर का, बट इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो टायर को कुछ उसको मालूम ही नहीं चला कि वो टायर घूम नहीं रहा था। उसका वीडियो है, आप देख सकते हो youtube पे जाके। और इसमें आपको दो पंप मिल जाता है, ये भी बहुत अच्छा है। और इसमें आपको डुअल क्लच मिलता है और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बहुत ही अच्छा है। इसमें आपको 72 लीटर का डीजल टैंक मिलता है, जो, जो बहुत ज़्यादा देर तक काम करने में आपको सहायता मिल जाएगा दूर के खेत में। और इसमें आपको dry type dual element air filter मिल जाता है। और इसके एक ही दिक्कत मुझे लगता है, इसका जो फ्रंट का यहाँ पे आप देख सकते हो दो पाइप है यहाँ पे जो स्टीयरिंग को कंट्रोल करता है। और यहाँ पे एक नाट है, यहाँ पे आप देख सकते हो। इसमें जब आप ज़्यादा कीचड़ में चलोगे तो ये नीचे का जो पत्ती है ये बेंड हो जाता है और वो वाला नाट पे घिसता है पाइप, उससे वजह से ये पाइप लीक होने का चांस रह जाता है। आपको ध्यान में रखना है कि कभी लीक ना हो जाए तो आपका स्टीयरिंग काम नहीं करेगा। हम हम मेरा जो ड्राइवर है वो हर डे चेक करता है, और आप हर डे ग्रीस भी कर लेना ताकि आपका जो यहाँ फ्रंट का एक्सेल है वो ठीक से काम करे। और इसमें आपको तीन यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला, तो जब ये इसके अंदर यूडीटी ऑयल रहता है तो जब ये घूमता है उसके अंदर गैस प्रोड्यूस होता है, तो वो बाहर निकलने के लिए तो इसको आप ठीक से क्लियर रखना ताकि जो गैस है वो बाहर निकल जाए। ये तीन है, इस साइड एक है, उस साइड दो है, तो ये ध्यान में रखना है।
और बाकी और क्या कुछ है आपको और इससे इसके बारे में कुछ जानना है तो आप कमेंट करके पूछना, मैं रिप्लाई कर दूंगा। मुझे बस इतना ही याद आया तो मैं आपको डिस्कस कर दिया। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.